आगे बढ़ रहे हैं महाराष्ट्र के चुनाव में ajit pawar का एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू आपको दिखाने जा रहे हैं हम। ajit pawar कह रहे हैं कि मेरे सामने मेरे भतीजे को उतार दिया, उसको मैं क्या दोष दूं, उनको जिसने टिकट दिया है दोषी तो वो है। सवाल, आपने पार्टी को धोखा दिया, चाचा को धोखा दिया और आ गए इधर आप। बोले अगर 40 में से 35 एमएलए चाह रहे थे मेरे साथ आना, या इससे ज़्यादा आंकड़ा होगा, वो अगर चाह रहे हैं कि सरकार में शामिल होना, तो ये बात तो शरद पवार साहब को समझनी चाहिए थी कि आपकी ज़्यादातर एमएलए क्या करना चाहते हैं। सुनिए, 5 मिनट का इंटरव्यू है, अच्छा इंटरव्यू सुनिए।
पार्लियामेंट के चुनाव के वक्त यहाँ के लोगों का अलग सोच थी। उन्होंने सोचा था कि साहब को नाराज न करने के लिए हमें सुप्रिया को वोट देना चाहिए। मेरे पास कार्यकर्ता ज्यादा थे, लोग भी ज्यादा थे, आते थे, मीटिंग में बैठते थे, सुनते थे, लेकिन चुप बैठते थे। जब रिजल्ट आया तब मुझे पता चला कि नहीं, उन्होंने मेरे साथ होते हुए भी वोटिंग वहां किया। अभी मैं वो निकालने की मुझे कोई जरूरत नहीं। मैं भी बहुत से विलेजेस में जाता हूं और बोल देता हूं कि आपने एमपी के वक्त जो किया वो आपका अधिकार है, एज अ वोटर के नाते उनका ही अधिकार है। फिर अभी मैं खुद खड़ा हूं, तो इस दफा जैसे 7 बार आपने मुझे चुन के दिया है, उसी हिसाब से 8वीं बार भी मुझे चुन को चुन के दे दीजिए, ऐसे मैं उनको रिक्वेस्ट करता हूं। और तब भी वही चुनाव में बहुत से लोग प्राइवेट में ऐसे बातें करते थे कि पार्लियामेंट के लिए, लोकसभा के लिए ताई और विधानसभा के लिए दादा। अभी देखते हैं क्या करते हैं।
मेरा सवाल ये भी कि आप इस छोटे बच्चे के साथ अभी बातचीत कर रहे थे, स्कूल से लेकर हर चीज़ से पूछ रहे थे। मेरा सवाल उस yugendra pawar के लिए भी है जिसे कभी आप हाथ पकड़ के आपने खिलाया होगा या कभी स्कूल भी लेके गए होंगे, उससे बचपन में बातचीत की होगी। आज वो ही भतीजा आपके सामने खड़ा है। आपके मन को उस वक्त वेदना हुई थी कि जिस भतीजे को मैंने खिलाया है, जिस भतीजे से मैंने करियर के बारे में सोचा होगा, हर चीज़ के बारे में सोचा होगा, आज क्या नौबत आ गई ऐसी राजनीति में कि वो मेरे खिलाफ खड़ा हो गया।
नहीं नहीं, क्या है, उसको दोष दे के क्या फायदा, उसको टिकट को किसने दिया?
आपके चाचा ने।
नहीं नहीं, किसने दिया वो, उस, वो आप देखना चाहिए। वो तो एक तीस, मेरे ख्याल से थर्टी तीस, थर्टी थ्री साल का लड़का है, उसकी अभी तक शादी भी नहीं हुई है, उसकी शुरुआत है। उनको टिकट दिया इसीलिए उसको खड़ा रहना पड़ा। अभी वो जाने दो, पर इसमें भी पॉलिटिक्स में ऐसा चलता है, हर एक को खड़ा रहने का अधिकार है। मेरे ख्याल से एमपी के लिए और एमएलए के लिए 25 साल पूरे होने के बाद कोई भी खड़ा रह सकता है। और इसमें मेरे एमएलसी और एमएलसी के लिए जरा ज्यादा है, मेरे ख्याल से तीस साल या पैंतीस साल ऐसा कुछ है। ठीक है, वो, वो, वो खड़ा है, वो उसके हिसाब से वोट मांग रहा है, मैं मेरे हिसाब से वोट मांग रहा हूँ। जनता तय करेगी किसको वोट देना है और किसको नहीं देना है।
दादा, लेकिन आपको लगता है हमेशा ही पवार वर्सेस पवार हम देख रहे हैं लोकसभा से लेके विधानसभा तक, टाला जा सकता था क्योंकि घर तो आपका अनंत पवार का एक था, आप खुद ही कह रहे थे कि
नहीं, मैं, मैंने बरा, बराबर है, मैंने पहले ही बताया कि मेरी भूल गलती थी, मैंने सुप्रिया के खिलाफ सुनेत्रा को खड़ा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मेरी गलती थी, मैंने वो कबूल की, तीन चार दफा कबूल की कि ये लोगों को भी ठीक नहीं लगा और बाद में मैंने सोचा तो वो नहीं करना चाहिए था, लेकिन मेरे से हो गई। अभी आगे इस चुनाव के वक्त आ, क्या करना क्या नहीं करना वो उनके हाथ में था कि उनकी बारामती के लोग मुझे खुद मिलने के लिए जब मेरे कार्यकर्ता आए तब उन्होंने मुझे कहा कि नहीं दादा, आपको ही बारामती में खड़ा रहना चाहिए। मैं सोच रहा था कि बारामती छोड़कर शिरूर हवेली या पुरंदर या सिन्नर, नासिक में सिन्नर एक तालुका है, वहाँ भी मानिकराव कोकाटे वहाँ के एमएलए है, उन्होंने भी सब लोगों ने मुझे बताया था कि दादा आप यहाँ आके खड़े रहो। लेकिन एक दफा बारामती में मैं दौरे पे आया था और बहुत से लोग मुझसे मिले और उन्होंने बताया कि ऐसा नहीं, इतने साल आपने बारामती का प्रतिनिधित्व किया है और हमें अच्छा नहीं लगता कि हमें छोड़कर आप दूसरे जगह जाके खड़े हो सक खड़े होकर उनका प्रतिनिधित्व करेंगे। फिर मैंने तय किया कि चलो पॉलिटिक्स में मेजॉरिटी को ज़्यादा आप महत्व देते हैं और मेजॉरिटी कार्यकर्ता बोल रहे हैं कि ऐसा ऐसा करो बारामती, इसीलिए मैंने बारामती का मैंने खाली उस दिन कार्यकर्ताओं को बताया कि ठीक है, आपके मन में जो है उसी हिसाब से हम डिसीजन लेंगे।
बड़ी बात ajit pawar कह रहे हैं कि मैं तो बारामती के अलावा दूसरी सीट से भी सोच रहा था चुनाव लड़ने की, आ, लेकिन मुझे लोगों ने कहा आप यहीं से लड़िए, गलत मैसेज जाएगा, अब मेरे सगे भतीजे को लड़ाया है तो ये तो जिन्होंने टिकट दिया वो सोचें बच्चे को क्या दोष देना, उसकी तो अभी शादी भी नहीं हुई बोले वो। और फिर वो कह रहे हैं आगे उन्होंने इस इंटरव्यू में बोला, क्योंकि लंबा इंटरव्यू नहीं सुना सकते थे, कि तिरपन में से तैंतालीस एमएलए सरकार में जाना चाहते थे, मुझ पर पार्टी तोड़ने का आरोप ये कहां तक सही है? समीर जी।
देखिए, बात तो सही है कि sharad पवार के ज़्यादातर विधायक जो है वो ये चाहते थे sharad पवार के साथ कि आप सरकार में शामिल होइए। और देखा ये पहली बार नहीं है, 2014 में जब भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना अलग अलग चुनाव लड़े थे और जब भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाने का दावा पेश किया, devendra fadnavis मुख्यमंत्री बने, जब फ्लोर टेस्ट में जब बहुमत प्रूव करना था devendra fadnavis को एक सौ बाईस विधायक थे, उस समय शिंदे ने समर्थन देने से मना कर दिया था।
तब भी एनसीपी ने समर्थन।
उस समय शरद पवार ने समर्थन दिया था फ्लोर टेस्ट में एनसीपी ने, और जिसके कारण devendra fadnavis ने फ्लोर टेस्ट पास की थी।
जी।
उस समय भी एनसीपी ajit pawar ने कहा था कि जब हम फ्लोर टेस्ट में समर्थन दे रहे हैं तो हमें सरकार में अब शामिल हो जाना चाहिए। sharad pawar उस समय शामिल नहीं हुए, उसके बाद उद्धव ठाकरे सरकार में शामिल हो गए।